कर्नाटक के उडुपी शहर से शुरू हुए हिजाब विवाद के मामले में आज कर्नाटक हाई कोर्ट का फैसला आया है। तीन जजों की बैठक ने फैसला लिया कि हिजाब पहनना इस्लाम में अनिवार्य नहीं है, इसलिए हिजाब विवाद को अब आगे न बढ़ाकर स्कूल कॉलेजों में ड्रेस कोड अप्लाई करने की बात कही। कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले से असंतुष्ट छात्राओं ने सुप्रीम कोर्ट की ओर रुख किया। देखते हैं आगे सुप्रीम कोर्ट का हिजाब विवाद को लेकर क्या फैसला आता है। हाईकोर्ट का फैसला आते ही राजनीतिक पार्टियों ने चुटकियाँ लेना शुरू कर दिया। भाजपा के विधायक हरिभूषण ठाकुर ने खुशी जताते हुए कहा कि मजहबी कपड़े सड़क पर घूमने के लिए हैं, न कि शैक्षणिक संस्थानों और सरकारी जगहों पर पहनने के लिए। हिजाब विवाद पर बिहार के विधायक शकील अहमद खान का बयान भी सामने आया, जिसमें उन्होंने कहा कि लड़कियाँ अपना तन ढकने का प्रयास करें। बीजेपी को ये पसंद नहीं कि बीजेपी की औपचारिक शून्यता पर धिक्कार है। पूरे देश में औरतें घूंघट करती हैं, ये हमारे रीति रिवाज का हिस्सा है। हिजाब पर हमेशा की तरह इस बार भी एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने भी अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की और कहा कि ये फैसला हमारे संविधान में वर्णित आर्टिकल पंद्रह की अवहेलना है और हमारे अधिकारों से वंचित रखता है। आगे उन्होंने कहा कि इसे सुप्रीम कोर्ट में अपील किया जाए और अपने पक्ष को रखते हुए संविधान एवं अपनी पारंपरिक रीतियों का भी हवाला दिया। अब तक हिजाब विवाद का मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है। लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।